नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Deva Siloniya और आज मैं दोबारा आप सभी के सामने एक नई यूट्यूब वीडियो लेकर आया हूँ। आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप एक चलते हुए ऑब्जेक्ट को कैसे ब्लर कर सकते हो। जैसे अगर किसी का चेहरा ब्लर करना है तो वो कैसे आप premiere pro के अंदर ब्लर कर सकते हो। बहुत ही आसान स्टेप है, बस वीडियो को स्किप मत करना, छोटी सी वीडियो है, आप बिल्कुल आसानी से सीख जाओगे। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं और चलते हैं मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पे, जहाँ मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। और उससे पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि हम ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो अपने चैनल पर डेली लेकर आते रहते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अभी हम मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पे आ गए हैं, जहाँ पे मैं आपको ये चीज़ बताने वाला हूँ। उसके लिए हम एक वीडियो इंपोर्ट कर लेते हैं यहाँ पे। जैसे हमारी ये वीडियो है, ये वाली वीडियो हम यहाँ पे इंपोर्ट कर लेते हैं अपने लैपटॉप में और इसको हम यहाँ पे ले आते हैं अपनी वर्किंग विंडो पे। तो जब ये ये मॉडल है, ये मॉडल यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ, इसकी एक बार आवाज़ कम कर देता हूँ मैं, अनलिंक करके मैं डिलीट ही कर देता हूँ इसकी आवाज़। तो ये हमारी मॉडल है जो चल रही है। तो अभी हमें इसका चेहरा ब्लर करना है, तो उसके लिए हमें यहाँ पे जाना पड़ेगा, उसके लिए इफेक्ट्स में जाना पड़ेगा यहाँ पे, और हम यहाँ पे ब्लर पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे ब्लर के ऑप्शंस आ गए हैं अलग अलग। तो यहाँ पे हम गॉसियन ब्लर कर देते हैं। चलो, तो गॉसियन ब्लर हम यहाँ पे इसके ऊपर लगा देते हैं डिस्प्ले पे, और उसके बाद हम यहाँ से इसको नीचे ले आएंगे। हमारी यहाँ पे एक नई टैब बन जाएगी गॉसियन ब्लर की, और उसके बाद हम यहाँ पे mask लगाएंगे इसके ऊपर। तो हम इसके लिए ले लेते हैं गोल वाला mask, और ये हम यहाँ से स्क्रॉल करके इसके चेहरे पे लगा देते हैं छोटा करके, ताकि सिर्फ चेहरा ही ब्लर हो इसका। तो ये देखिए, ये चेहरा हो गया है। तो उसके बाद आपको क्या करना है, आपको इसके ऊपर इसका जो mask के ऊपर ब्लर है वो क्वांटिटी डालनी है कि आपको कितना ब्लर करना है। तो अभी मैं इसको थोड़ा सा ब्लर कर देते हैं कि जितना हमें ब्लर करना, अभी हमारी ब्लरीनेस ज़ीरो है तो अभी हमने ये इतना ब्लर कर दिया है। और उसके बाद आपको यहाँ पे mask ट्रैक track mask जो है, ट्रैक सिलेक्टेड टू फॉरवर्ड पे हम क्लिक कर देंगे। तो उसके बाद जो है हमारा अपने आप ये प्रोसेस होने लग जाएगा। और उसके बाद जैसे जैसे ये मॉडल मूव करेगी तो इसके चेहरे के साथ इस एरिया को premiere pro अपने आप सेलेक्ट कर लेगा और आपको ये बराबर सेलेक्ट नहीं करना पड़ेगा। अभी अपने आप जो है mask को मूव करता रहेगा इसके चेहरे के साथ। <clears throat> ये बहुत ज़्यादा काम आता है, जैसे कोई प्रैंक वीडियो बनाता है और कोई चाहता है कि उसका चेहरा वीडियो में ना आए, तो वहाँ पे ये बहुत ज़्यादा काम आता है। और ये premiere pro के अंदर बहुत सारे ऐसे फीचर हैं जो ऑटोमेटिक हैं। तो जैसे ही अब ये लग गया है, mask का जो पाथ है इसके ऊपर लग गया है। अब हम इस वीडियो को दोबारा से चला के देखते हैं एक बार। तो अभी आप देखिए, ये जो चेहरा है इसका, ये चेहरा पूरा का पूरा ब्लर होता रहेगा जैसे जैसे ये मूव करती रहेगी मॉडल। तो इस मॉडल के चेहरे के साथ ही अपने आप मूव करता रहेगा और आपको ये अलग से मूव करने की ज़रूरत नहीं है। I hope आप लोगों को सारे स्टेप समझ आए होंगे। आपको इफेक्ट में जाना है, उसके बाद ब्लर पे जाना है, जिस टाइप का आपको ब्लर लेना है वो ब्लर करना है और उसके बाद आपको इसकी ब्लरीनेस बढ़ानी है और एलिप्स लेके आपको उसके ऊपर सेलेक्ट करके उसके बाद ट्रैक mask फॉरवर्ड जो है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो इसके अंदर अपने आप यहाँ पे एनिमेशन लग जाएगी और फिर ये अपने आप मूव करता रहेगा जहाँ जहाँ इस पर एनिमेशन लगी है। आपको फिर ट्रैक सिलेक्टेड mask फॉरवर्ड पर क्लिक करना है और ये अपने आप पूरा का पूरा उसको सिलेक्ट कर लेगा और अपने आप इसको ब्लर कर देगा। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको डेली मिलती रहे। तो मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।